विक्सित भारत संकल्प यात्रा के तह нравится जो अलग-अलग जी सहरों में कैम्प लगाय जारे हैं उसकी बारे में आप क्या करना चाहेंगे हैं तेके मुझे वड़ी खुछी है कि आदरन्यय या मुख परधान मंतरी जी के निरदेश पर आज पूरे देश में विक्सित भालत संकल प्यात्रा के कैम्प इसी प्रकार से आयुजित किये जा रहे हैं गाओ गाओ ये मोदी की गारेंटी की ये गाड़ी जा रही है और यहां अपने जैपुर शहर में भी हर वार के अंदर इस प्रकार से गाड़ी जाके प्रशार प्रशार कर रही है इससे ल जो ग्रहे भी भाग है इस बार क्या सीम के पास रहेगा या कोई मंतरी देखने को मिलेगा अब यह मुख्य मंतरी जी बता सकते हैं मैं कैसे बताओं नहीं आप इतने सीनियर हैं अले पर यह मुझे लगता कि आपको मंतरी मंदल में क्या पद मिलने की उमीद लग रही आपको यह सिर्ष नेत्रत्व करता है यह हम अपने हम स्वेम नहीं करते हैं बजनलाल जी पहली बार चुनाव लड़े और पहली बार में सीम बन गए हाथ यह उनकी योगिता को देखके और सिर्ष नेत्रत्वने यह सोचा होगा कि इनको बनाया जा इसली बना दिया हमाले साले पारसद बहुत उसाइत हैं सरकार परिवर्चित होने के बाद और सब जो हमाले पारसद हैं और जो हालेवे पारसद हैं वो सब अपने अपने छेतर में मुस्तेदी के साथ काम कर रहे हैं और आपने देखा होगा कि पिछले साथ दिन में और नगर निगम की जो स बिल्कुल नंबर वन पर आएंगे यही प्रयास है हमारा धन्यवाद सहरी अभियान के तहर जो कैम्प लगाए या रहे उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे देखिए कहने को तो बहुत कुछ है हम सब स्वभग्य सालिय है कि हमारी देश का प्रधान मंसी आधन्य मोदी जी हम लोगों को मिले है वो एक बगवान का रूप है जो छोटे तक्वे के लोगों के लिए सोचते हैं अंतिम पंक्ति में बैठे वे व्यक्ति के बारे में सोच रहे हैं उस सोच कर देखते वे यह विक्सित भारत के तहट ये कैम्प लगाए गए हैं इसमें छोटे तकवे के लोगों के लिए उजुला योजना, स्वय निधी योजना, पीएम आवास योजना, उजुला योजना और इस तरीके की आयोशमान भारत, इस तरीके की बहुत सारी योजना है, जो लोगों को लाभामित कर रही है, और लोग उसका फाइदा उठा रहे हैं, देखिए जो मैंने पहले स्वेह निदी योजना केते, जिसको 10,000 दिलवाया था, उसको आज 20,000 का मिल रहा है, जिसको 20, 10,000 का दिलाया था, उसको 50,000 का मिल रहा है, कोई फॉर्मल्टी नहीं है, बिल्कुल, बिल्कुल, सिस्टम से चलना होता है, आप देखिए बैंकों से लॉन लेते हैं, या प्राइवेट लोगों से लॉन लेते हैं, ब्याज के मारे लोग मर जाते हैं, मूल रासी तो ब्याज भी नहीं दे पाते हैं, तो मोदी जी ने इतना कराई कि उनको किसी तरीके का कोई ब्याज नहीं देना है, 10,000 वाला जो व्यक्ति है, वो मिनमम 600-700 रुपे दो मेने बाद में जमा कराना लगेगा, और उसका एक बैंक जो इस्टेटमें मजबूत हो जाता है, उसको वापस 20,000 का मिलता है, ऐसे करके 50,000 का मिलता है. और सबसे बड़ी बात ब्यास तो धूर उनको मूल रकम भी नहीं लोटाने पड़ेगी उनके चछत बनेगी घर की लेकिन उनके सर पे कर्ज नहीं रहेगा ये बहुत अच्छी बात है मोदी जी की जो सोच है इसी सोच की वज़े से पूरा भारत हम सब मिलकर विक्षित करेंगे मोदी जी का सपना साकार होगा आप देखिए उजला योजना के तहट साड़े चार सो में गैस सलंडर का वादा कराता चुना में और कल गोशना कर दी साड़े चार सो रुपे में गैस सलंडर उपलब्द का मैं आपके माध्यम से हमारे राजस्तान के यश्यश्वी प्रदान मंतरी बजनलाल जी का भी दन्यवाद करूँगी और हमारे देश के प्रदान मंतरी आदने मोदी जी का भी दन्यवाद करूँगी कि आपकी सोच से निश्चित रुप से भारत विक्षित होगा और प्रतेक अंतिम पंग्ति के व्यक्ति को लाब मिलेगा और सक्षम होएगा आपका बहुत बात आभार देखिए कॉंग्रेस ने सिरफ पांच साल कोई काम नहीं किया लाश्ट के दो मेने में जब चुनाव आ रहे थे तो रेवडिया बाटने का काम किया तो राजस्तान की जनता समझदार है कि जिस सरकार ने पांच साल कोई काम नहीं किया और वो दो मेने में रेवडिया बाट रही है और राजस्तान का खजाना खाली कर दिया जनता का पैसा जनता को देखे और राजस्तान का खजाना खाली कर दिया लूट मार की नीती अपनाई उन्होंने ना तो राजस्तान की बेहन बेटियों को सरक्षा दी ना किसी चीज का फाइदा दिया और ये मोदी जी के उपर विश्वास है हमारे देश के प्रदान मंतरी आदन्या मोदी जी है केंदरे सरकार हमारा सयोग करेगी और हमारे राजस्तान के मुख्या मंतरी जी हमारे राजस्तान की जनता को लाभानवित करवाएगी